इंडिया न्यूज में आपका हार्दिक स्वागत है। ISRO Gaganyaan Mission. chandrayaan 3 की चंद्रमा के साउथ पोल सफल लैंडिंग करवाने के बाद इसरो अपने दूसरे गगनयान प्रोजेक्ट को सफल बनाने में जुट चुका है। इसी साल अक्टूबर के पहले या दूसरे सप्ताह में गगनयान प्रोजेक्ट के तहत इसरो अंतरिक्ष में स्पेसक्राफ्ट भेज रहा है। केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह ने एक प्राइवेट चैनल के जी ट्वेंटी कॉन्क्लेव में यह खुलासा करते हुए बताया कि अंतरिक्ष में इस स्पेसक्राफ्ट भेजने का उद्देश्य ये सुनिश्चित करना है कि मानव मिशन के समय ये स्पेसक्राफ्ट उसी रास्ते से लौटे जिस रास्ते से वो गया था। केंद्रीय मंत्री ने बताया कि इस टेस्टिंग के सफल होने के बाद भारत गगनयान मिशन में एक महिला रोबोट व्योममित्र को भेजा जाएगा। अंतरिक्ष यात्रियों को वापस लाना भी उतना ही जरूरी है जितन भेजना। केंद्रीय मंत्री ने बताया कि कोरोना महामारी के कारण इसरो का गगनयान प्रोजेक्ट थोड़ा लेट हो गया, लेकिन अब इसे अक्टूबर में भेजा जाए। मंत्री जितेंद्र सिंह ने बताया कि पहले ट्रायल, उसके बाद महिला रोबोट व्योममित्र को भेजा जाएगा। इसके बाद अगर सब कुछ ठीक रहा तो हमारे वैज्ञानिक इसरो मिशन पर आगे बढ़ेंगे और इसके बाद मानव गगनयान मिशन भेजेंगे। मंत्री ने कहा कि अंतरिक्ष से यात्रियों को वापस लाना भी उतना ही महत्वपूर्ण है जितना उन्हें भेजना। चंद्रयान को लेकर मंत्री ने बोली ये बात। गगनयान मिशन के बारे में चर्चा करने के साथ ही केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह ने चंद्रयान की सफलता पर कहा कि जब chandrayaan3 का लैंडर आखिरकार चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव के करीब पहुंचा तो उन्हें कितनी राहत महसूस हुई। उन्होंने कहा, मैं बहुत घबराया हुआ था, लेकिन जब हमारे chandrayaan3 ने चांद की सतह पर कदम रखा तो मैंने राहत भरी सांस ली। उन्होंने कहा कि चंद्रमा पर उतरना भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो और देश की यात्रा में एक लंबी छलांग है। दो ट्रायल मानव रहित होंगे। ISRO Gaganyaan Mission में के तहत अंतरिक्ष यात्रियों को 2024 में भेजने की प्लानिंग कर रहा है। इससे पहले human space flight mission gaganyaan के तहत इसरो शुरुआती दो अहम ट्रायल करेगा। ये दो ट्रायल मानव रहित होंगे, जिसमें सबसे पहले एक अकेला स्पेसक्राफ्ट अंतरिक्ष में भेजेगा। उसके सफल होने के बाद दूसरे चरण में व्योममित्र नाम की एक महिला रोबोट को गगनयान मिशन के तहत इसरो भेजेगा। इसके सफल होने बाद ही इसरो अंतरिक्ष यात्रियों को गगनयान मिशन के तहत भेजेगा। 2024 में भेजेगा एस्ट्रोनॉट्स। जानें कौन है वो लोग। ISRO Gaganyaan Mission के तीसरे चरण में स्पेस फ्लाइट में अपने दो इंसान यानी एस्ट्रोनॉट्स को 2024 में भेजेगा। इन एस्ट्रोनॉट्स को गगनॉट्स के नाम से जाना जाएगा। ये सात दिन तक अंतरिक्ष में रहेंगे। याद रहे, गगनयान मिशन के तहत इंडियन एयरफोर्स के चार पायलट्स को सेलेक्ट किया गया है। इनमें एक ग्रुप कैप्टन और तीन विंग कमांडर हैं।